किंग्सवे अस्पताल द्वारा विश्व हृदय दिवस के अवसर पर जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में दिल की बीमारी से संबंधित जानकारी दी गई। बुधवार को किंग्सवे अस्पताल द्वारा विश्व हृदय दिवस के उपलक्ष्य में हृदय और दिल की बीमारी के बारे में जागरूकता निर्माण करने के लिए कार्यक्रम का आयोजन किया गया। दिन ब दिन दिल का दौरा पड़ने से कई लोगों की मौत होते देखा जाता है। इस कार्यक्रम के जरिए आम जनता को अपने दिल की देखभाल कैसे करनी चाहिए, दिल का दौरा आने पर क्या करना चाहिए, कौन सी दवाई लेनी चाहिए, इन सभी बातों की जानकारी हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर शैलेंद्र गांजेवार ने दी। साथ ही इस अवसर पर किंग्सवे अस्पताल में मध्य भारत के पहले IVUS FFR machine की स्थापना की गई। इस मशीन की मदद से हृदय रोग पता चलेगा। साथ ही एंजियोप्लास्टी, बाईपास सर्जरी और हार्ट ट्रांसप्लांट जैसे ऑपरेशन में मदद मिलेगी।
आज वर्ल्ड हार्ट डे है 29 सितंबर। यह हर वर्ष वर्ल्ड हार्ट डे के रूप में वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन द्वारा सेलिब्रेट किया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य है कि आम जनता के मन में हार्ट और उससे होने वाली बीमारियों के बारे में उस जागरूकता फैलाए और उन्हें यह संदेश दे कि हार्ट की बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है, हार्ट को किस तरह से अच्छा रखा जा सकता है। हम किंग्सवे हॉस्पिटल में आज वर्ल्ड हार्ट डे मना रहे हैं। क्यों हमारे अस्पताल में हार्ट से होने वाले सभी बीमारियों का इलाज की सुविधा उपलब्ध है। हमारे यहाँ बच्चों की पीडियाट्रिक कार्डियक सर्जरी हो रही है, हमारे यहाँ बच्चों के पीडियाट्रिक कार्डियक इंटरवेंशन हो रहे हैं। हमारे यहाँ जो वयस्क लोग हैं उनके भी हार्ट के पूरे इलाज हो रहे हैं। बाईपास सर्जरी हो रही है, एंजियोप्लास्टी हो रही है, एंजियोग्राफी हो रही है, पेसमेकर इम्प्लांटेशन हो रहे हैं। और हमारे किंग्सवे अस्पताल में यह सभी जो प्रोसीजर्स है, जो इलाज है, वह स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स, क्वालिफाइड डॉक्टर्स द्वारा किया जा रहा है। हमारा सेटअप पूरी तरह से यह सब बीमारियों का इलाज करने में सक्षम है और शीघ्र ही हम हार्ट ट्रांसप्लांट, हार्ट प्रत्यारोपण भी इस अस्पताल में शुरू करने वाले हैं।